राम मंदिर पर टेज़वी यादव का भासवर क्यों हो रहा है वाईरल दरसल इस भासवर में तेज़वी यादव ने कहा था कि आप बिमार पड़ोगे तो मंदिर जाओगे या असपताद जाओगे आए सुनते हैं इस भासवर को पूरे डिटेल्स में तेज़वी यादव नहीं किसी धर्म पे सवालें काते हैं जो हम मुंडन करा हैं, अपनी बच्छी का मुंडन कराने केती रूपन था तो शद्धा है, अंकल मानते हैं भए खाट पूजा अमने घर में वोलता है जब बोधी जी को नहीं पता होता था खाट करें तो अपसे में माघ करते हैं तो हम लोगों को क्या पढ़ पढ़ा हैं? हम लोग उस बात करी करें अरे धर्म है तो भगवान तो दिल में है ना मन में है ना कनकन में है ना जहां नियत साफ है वही भगवान है तो ने के दिर्वत काहें मंदीर बनाती है यह बनाती है भगवा लिया है वहात वहाँ नियुक्त बापता दा प्रड़ा तां उस चाके तुछो कि मोधी जिला है तो बल सी चल रहा है यंद निला भी है और इस ते रहे अर्यागे लोग से टिर्फ नूपते रहे यह दो लोग इस तो तो इन सब चीजों से बचिए और मोधी की बात नहीं मुद्वें की बात कीजिए जो है और भाषन के अलावा और कुछ किये हैं हजानों लाखों करोर रुपया अगर आयोध्या में खर्च हो रहा है कंग गच्षा हो जाता है है कि असली दे पाते नहीं दे पाते की नहीं है रहां तो क्या चाहिए वहद की और खुष रहे अठी रहे संपन रहे जानि आता है तो सुखी संपन खुश तो आपको जब नौकनी मिलेगा शिक्षा की मेवस्ता होगी शिकित्सा की मेवस्ता होगी तभी नहों पाई तो यह लोग तो फणाउटी लोग ओदी जी फणाउटी और मिलाउटी आदिनी है वहाद समझे लगा ओदी जी जो है वह जूट बोलने के मार्केटिंग किया जाता है पता हो यह मीडिया के लोग है आप लोग लाखों में एक दिन में रोजगार दिया जा रहे हैं मीडिया के लोग है वप में पुट